नमस्कार दोस्तो आज हम आपके लिए बहुती जबर्दस वीडियो लेकर आए हैं चुपचाप यहां रख दे पीपल के ग्यारा पत्ते साथ पीडिया भी बैट कर खाएंगी जय बजुरंग बली की दोस्तों कैसे हो आप सब प्रभू सरी राम चंदर के किरपा से आप सभी की सभी मनों कामना जल्दी पूरी हो दोस्तों यदि आपको कड़ी मेहनत करने के बाद भी डला प्राप्त नहीं होता है तो आज की वीडियो में मैं आपको कुछ खास और आसान उपाएंब बताने बाला हूँ इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले पीपल के ग्यारा पत्तों के बारे में बताऊंगा चुप चाप यहां रख दे पीपल के 11 पते, 7 पीडिया भी बैट कर खाएंगी पीपल के 11 पतों के सबसे आसान और खास उपाई के बारे में बताऊंगा इसके साथ ही मैं आपको इसमें पीपल के बारे में कितनी सारी खास बाते हैं और पीपल के पेड़ से जुड़ी हुए कितने सारे आसान उपाई हैं जैसे दीपक जलाना यह सब के बारे में मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला है दोस्तों आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं पीपल के पतों के खास उपाई के बारे में चुपचाप यहां रख दे पीपल के 11 पत्ते, 7 पीडिया भी बैट कर खाएंगी कैसे आप अपने भागय को पीपल के पत्तों के उपाये से जगा सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो अब इसे लाइक कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पिलीज पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ ही बैल के आइकन को दवाना ना भूले इससे आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाएगा मुसे जुड़े रहने के लिए आप कमेंट बॉक्स में जै बजरंग वली भी लिख सकते हैं दोस्तों सास्त्रों के अनुसार हनुमान जी शीगर प्रसन होने वाले देवी देवता में से एक है आपको प्रसन करने के लिए कई प्रकार के उपाए बताए इने उपाएव Óमें से एक है सबसे पहले चिसके बारे हुद करने वाले है इसके बारे में आध बाध करेंगे जानेंगे उस उपाय कि उसकी विधी क्या है। उसको विधीवत किस प्रकार से पूरा किया जाए। जीससे आपको बहुत जल्दी positive हल मिल जाए। दोश्ट। यह उपाय पीपल के पत्तों से किया जाता है। स्री राम के भग्त हनुमान जी की कृपा प्राप्थ होते ही भग्तों के सभी दुख दर्द दूर हो जाते हैं, पैसों से जुड़ी सभी समश्चाएं समव्ध हो जाती हैं, कोई रोग हो तो वैं भी नश्ट हो जाता है, इसके साथ ही यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में को अर्णम बग्त हनुमान जी का केवल नाम श्मरण करने से ही आपके सभी जुकदर्द दूर हो जाते हैं, दोस्तों जितना जयादा आप चैब जर्णंख भली लिखते हैं, दोस्तों उतना ही जयादा आपके पुण्य कर्म बिर्दी होती हैं और भगवान श्री हनुमान जी की आपके उपर करपा बनने लगती है और आपके सुखदर्द बिना किसी उपाय के भी आदे दुखदर्द तो वैसे ही दूर खतम हो जाते हैं दोस्तों हनवान जी की पूजा में पवितरता का आपको पूरा ध्यान रखना चाहिए अगर आप हनवान चालिसा का नियमत उताड करते हैं या नियमत पूजा हनवान चालिसा पढ़ते हैं और उनकी पूजा करते हैं तो आपके जीवन में से सारी परिशानी अपने आप भी कोश दूर चली जाती है दोस्तों अगर आप जै बजरंग बली दोगों से बोलते हैं या उनसे बुलवाते हैं या कमेंट बोक्स में लिखते हैं तो दोस्तों इससे भी आपसे पैसों की तंगी का सामना आपको कभी नहीं करना पड़ता है दोस्तों अगर आप फिर भी पैसों की तंगी से जूज रहे हैं तो आपको यह उपाई जरूर करना चाहिए और इसके लिए आपको बस 11 पत्ते चाहिए पीपल के पेड़ के जी हां दोस्तों पीपल के पेड़ के 11 पत्ते तो अब बात करते हैं कैसे आपको करना है यह पास जाना है और पीपल के पेड़ के पास जाकर आपके घर के आसपास जाकते है दोस्तोतो इस टोटते समय आपको एक बात का वह शद्यानक न है जो पते आप तोड़े तो आपको पूर पत्ते लेकर आने हैं इन ग्यारा पत्तों पर आपको सवच जल से दो लेना है, इन पत्तों को आपको शनान करवा लेना है, सब्सक्राइब जल से दो लेने के बाद आपको घर में अगर गंगा जल है तो आप उसे भी उसके उपर खुड़ा सकते हैं अब 11 पते आप अपने सामने रख ले अब एक साथ 11 पते रखने के बाद उन्हें सुद्ध कर ले और दो देने के बाद आपको इन पर कुम कुम लगा लेना है या अश्टकंद भी आप इसमें लगा सकते हैं यह कुम-कुम आपके पास नहीं है अश्टकंद भी नहीं है तो दोस्तो आप चंदन ले आएं उसे चंदन से आप उसको लगा लें और इसको आगे की पूजा अर्चना करने के लिए तैयार कर लें दोस्तो इन में से कोई भी आप एक चीज रख सकते हैं यह आपके पास तैके यह बना हो दो आप चीज अपर और उपने पास रख लें जो आपको अछनी मिल जाए हम मान लेते हैं कि आपने कुम-कुम से अउपाई किया है अगर आपके पास घर्मे नहीं है तो आप मार्केट से भी इसको लेकर आ सकते हैं आप इनमें से कोई भी एक चीज अपने पास लेकर आए मार्केट से उसके बाद आपको पानी में थोड़ा साथ कुम-कुम को मिला लेना है हमने ऐसा माना है कि आप कुम-कुम लेकर आए है तो दोस्तों आपको थोड़ा पानी कुम-कुम में मिला लेना है इसके बाद आपको इस पत्ते के उपर स्री राम लिखना है इस प्रकार से आपको पत्ते पर आपको स्री राम लिखना है स्री राम लिखने के बाद अपने मन में आपको स्वच्चता बनाई रखनी है यानि कि आपके मन में कोई द्वेश भाव या फिर कोई भी प्रकार की चिंता प्रिशानी नहीं होनी चाहिए दोस्तों आप एक एक करके सभी पत्टों पर स्री राम लिखेंगे पहले आप एक पत्ता उठाएंगे उसके ओपर स्रीडाम लिखेंगे और उसके बाद आप दूसरा पत्ता लेंगे और उसके पर भी स्रीडाम लिखेंगे और फिर तीसरे पत्ते पर इसी प्रकार से आपको 11 के 11 पत्तों पर स्रीडाम लिखना है अब जब आप इन सभी पत्तों पर स्री राम लिख देंगे तो उसके बाद इन पत्तों को आपको एक माला बनाना है माला आप चाहें तो इसके लिए आप धागे का इस्तमाल भी कर सकते हैं या फिर आप इसके लिए मोली का यूज भी कर सकते हैं यानि कि कलावे का यूज कर सकते हैं जिसे हवन आदी पूजा के समय अपने हाथ में लाल रंग का धागा बांदा जाता है उसका इस्तमाल आपकी कर सकते हैं इन पत्तों को बांदने के लिए तो इन पत्तों से आपको जो माला बनानी है एक पत्ता ले उस पर धागा बांद ले यानि कि ध्यान रखें कि आपको पत्ते में छेद करके नहीं आपको उसकी डंडी में इसको बांदना है और फिर इसके बाद दूसरे पत्ता ले वहापको को धागा बांद लेना है पत्ते में जहां धंटन होता है जैसे धंटन बोलते हैं यानि कि पत्ता पेड़ से जुड़ा रहता है टहनी के साथ जुड़ा रहता है वहाँ पर आपको धागे को बांदना है इस तरीके से आपको ग्यारा पत्तों की एक माला बना लेनी है इसके ब बापर हनवान जी के गले में ना डाल सकें, तो आपको उनके चरणों में रख देना है, यानि कि हनवान जी के चरणों में आपको उसे रिपित कर देना है, इस प्रकार यह उपाई करते रहें, और कुछ समय में आपको पॉजिटिव परिणाफ मिलने लगेंगे, ज्यान रहे उपाय करने वाला वक्त किसी भी प्रकार के धार्मिक कारे ना करे यानि कि अधार्मिक कारे नहीं करने है यानि कि धर्म दे जुड़े रहना है आपको और अधार्मिक कारे नहीं करने है किसी का बिनास आदी नहीं करना है जिक टैम पर आप इसको कर रहे हैं तो बहुत ही आसार और खास उपाय है इसलिए आपको कोई भी अधार्मी कारें नहीं करना है किसी का अनिश्चित नहीं सोचना है आप इस उपाय को करते समय इमांदारी से अपना कारे करते रहें आपको इसका पूण फल मिलेगा इसके साथ ही और भी आसार और खास उपायों को पहचान लेते हैं जो कि है नारियल का उपाय नारियल के उपाय को भी बहुत आसानी से कर सकते हैं क्योंकि मार्केट में आपको ये बहुत ही आसानी से मिल जाता है आपको बाजार में जाना है नारिल लेकर आना है नारिल को लेकर आए और उसके बाद आपको हन्मान जी के मंदिर में जाना है आप हन्मान के मंदिर में पहुचने के बाद उस नारिल को अपने सिर के उपर से साथ बार उतार ले यानि कि साथ बार घुमाकर उतारने ले उतार ले और साथ बार आपको अपने सिर्पर से घुमाना है जब इसको आप घुमाएंगे तो आपको घुमाते ही अपनी समझते चिंताओं से मुक्त हो जाना है आपको इसे anti-cloak-wide direction में घुमाना है और इसके बाद आपको ये नारियल जहां जिस हनवान मंदिर में है उस हनवान मंदिर के सामने आपको भेट कर देना है आप चाहें तो इसे किसी गरीब व्यक्ति को दे सकते हैं या फिर आप चाहें तो गरीब व्यक्ति ना मिले तो आप हनवान मंदिर में मौझूद हनवान और स्वास्तिक बनाना है इसके बाद मंदिर में जाए और स्वास्तिक बनाने के लिए अत्रोलिया कैसर का यूज कर सकते हैं या वो किसी भी कुजा की दुकान पर मिल जाएगी यगर आपको ये ना मिले तो आप कुम कुम का इस्तमाल भी कर सकते हैं जो आपको आसानी से मिल जाए आप उसको इस्तमाल कर सकते हैं आप कुमकुम लेकर आए या केसर लेकर आए आपको पानी में इसे थोड़ा सा मिला लेना है उसके बाद इसे आपको नारियल पर स्वास्तिक बनाना है यानि कि पानी को थोड़ा सा इसमें मिला ले ताकि गाड़ा हो जाए और आप इस असानी से बना सके और स्वास्तिक बना अपने पती की लंबी उमर के लिए मांग में सिंदूर लगाती है ठीक उसी प्रकार हनवान जी भी अपने स्वामी श्री राम चंदर जी के पूरे सरीर पर सिंदूर लगाते हैं उनकी लंबी आयू के लिए अपने सरीर पर सिंदूर लगाते हैं जो भी वेक्ति सनिवार को हन हनमान जी के लिए सिंदूर खरीटना है विल्कुल सुझ्द असनूर लेना आप को घर में पहले से पड़ा हुआ लेकर के आनी है और इसे शाद ही आपको खरीदने के साथ ही आपको दुकानदर भी कुछ सामान देगा तो आपको वेश्ब भी लेकर आना है उसके बाद आपको अपने आज पास किसी भी मंदिर में हनुमान मंदिर में जाए और बजरमभली की प्रतिमा पर चोला चड़ाए यानि कि जब आप दुकानदा कर सामान खर देंगे तो आपको एक केसरिया रंग का एक चोला यानि कि एक लंगोट भी देगा आपको इस चोले को जुरू चड़ाना है आप वहाँ पर मौजूद पंडित जी की सायता से इस चोले को चड़ा सकते हैं नहीं तो आप अपने या फिर आप उजारी को भी दे सकते हैं ताकि वह आपकी ओसे चड़ाता रहे थोड़ा सा सिंदूर में चमेली का तेर मिला कर आप दुरू चड़ा कर आए बाकि आप बज़ारी को भी दे सकते हैं ताकि वह आपके नाम से हनमान जी की प्रतिमा पर सिंदूर लगाता रहे इसके साथ ही अगर आप हन्मान जी को चौमुगा दीपक जराते हैं तो यह चमतकारी उपाय है यह उपाय आपको सिर्फ सनिवार के दिन ही करना है दोस्तों क्योंकि आप यह उपाय इस वीडियो को देखने के बात कर रहे हैं इसलिए आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में जैबजरणग वली या शनीदेव का नाम या मातारानी का नाम आपको अवश्य लिखना चाहिए दोस्तों इससे भी आपको कुन्य कर्मों में विर्दी होती है और आपके सभी संकटों के कटने में भी आपको आसानी मिलती है आपको दोस्तों यह उपाय शनिवार के दिन ही करना है आपको एक दीपक लेना है चो मुखा दीपक यानि कि जिसमें चार मुव होते हैं आपको चारों दिशाओं में जो होते हैं उसको लेना है और चारों दिशाओं में इसमें आपको एक एक बत्ती आपको जलाना देनी है और यह दीपक आपको हनवान जी के सामने जलाना है दोस्तों आगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जया बजरंग बली अवश्य लिखें और हमारी वीडियो का लाइक भी करें दोस्तों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोले क्योंकि हम आपके लिए हदोर लाते नहीं दोस्तों के वीडियो के साथ देखना ना भोलें तब तक के लिए में जजादा धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लखते रहें जै बजरंग बॉक्स